प्रिय साथियों नमस्कार, बिगनिंग कैरियर क्लासेस में आप सभी लोगों का स्वागत है। प्रिय साथियों, आज हम मध्य प्रदेश के बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं। लगभग इस टॉपिक से आप देखोगे कि आपके बहुत सारे क्वेश्चन कवर होंगे। मैं चलिए हम क्लास को आगे बढ़ाते हैं। चलिए, ये केवल MPPSC के लिए नहीं अपितु MP POLICE के एग्जाम के लिए, व्यापम के एग्जाम के लिए है ना, काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। हम इसको क्विक रिवीजन की दृष्टि से देख रहे हैं क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो अभी MP POLICE के एग्जाम में सम्मिलित होने वाले हैं। ठीक है, चलिए साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं मध्य प्रदेश के राज्यपाल की। ठीक है, तो भाई अभी मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल कौन हैं? तो आप देखोगे कि हमारे मध्य प्रदेश के वर्तमान जो राज्यपाल है, ठीक है, वो कौन है? तो मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल जो है मंगू भाई, ठीक है, मंगू भाई छगन भाई पटेल, यही अभी हमारे मध्य प्रदेश के क्या है, वर्तमान राज्यपाल है। अब देखिए साथियों, राज्यपाल से रिलेटेड कितने सारे प्रश्न यहाँ पर बनेंगे। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे प्रथम राज्यपाल कौन थे। तो आपको ये पता होगा कि भैया हमारे मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल जो है, फर्स्ट राज्यपाल जो थे वो कौन थे? पट्टाभी, कौन? पट्टाभी सीतारमैया। ठीक है, सीतारमैया ये जो है मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थे। अगला प्रश्न यहाँ पर ध्यान रखिएगा, प्रथम महिला, अब प्रथम महिला राज्यपाल कौन रही है? तो आपको ये पता होगा कि सरला ग्रेवाल जो है, सरला ग्रेवाल ये मध्य प्रदेश की प्रथम महिला है जो राज्यपाल रही है। फिर अगला प्रश्न, क्या कोई ऐसी महिला है जो दो बार जो है मध्य प्रदेश की राज्यपाल रह चुकी हैं? तो हाँ बिल्कुल, कौन? आनंदीबेन पटेल। ठीक है, कौन महिला है? आनंदीबेन पटेल। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, आनंदीबेन पटेल। अब साथियों यहाँ से रिलेटेड और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपको बता देता हूं। देखिए आर्टिकल, कुछ महत्वपूर्ण आर्टिकल 153, 153 में क्या कहा गया है कि भैया राज्यों के लिए जो है एक राज्यपाल होगा, है ना, राज्यपाल होगा जिसमें पूरी कार्यकारी शक्ति निहित होगी और जिसका प्रयोग वो किसकी सलाह व परामर्श पर करेगा, मंत्रिमंडल, है ना, मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली मंत्रिपरिषद की सलाह पर काम करेगा। ये चीजें कही गई है। कुछ महत्वपूर्ण आर्टिकल मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, फिर आर्टिकल ध्यान रखिएगा 161, आर्टिकल 161 में क्या है, राज्यपाल को क्षमादान की शक्तियां दी गई है। किसकी? तो ये देखिए राज्यपाल का प्रावधान है ना, किसके लिए? राज्यों के लिए। फिर आगे ध्यान रखिए, राष्ट्रपाल की क्या है? क्षमादान की शक्तियां, क्षमादान की शक्तियां दी गई हैं। फिर साथियों यहाँ पर एक और आर्टिकल आपको ध्यान में रखना है, कौन सा? आर्टिकल 200, ठीक है। इसमें क्या है, राज्यपाल के पास ये पावर दी गई है कि वो किसी विधेयक को राष्ट्रपति के लिए आरक्षित कर सकता है। क्या कर सकता है? आरक्षित कर सकता है। तो यहां पर देखिए जो है कोई भी विधेयक ऐसा है, ठीक है, कोई भी ऐसा विधेयक है जो किसके लिए, राष्ट्रपति के लिए क्या किया जाएगा, आरक्षित कर लिया जा सकता है। आर्टिकल 202 में आपको पता होगा बजट का प्रावधान है जो कि राज्यपाल के द्वारा प्रस्तुत करवाया जाएगा। आगे देखिए और भी महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण आर्टिकल जो अभी वर्तमान में है, आपको पता होगा अभी जो है निर्वाचन से संबंधित, पंचायतों के निर्वाचन से संबंधित जो प्रावधान किए गए थे और अभी जो आरक्षण को लेकर जो विवाद उत्पन्न हुआ है उसमें जो है ध्यान रखिएगा आर्टिकल 213 के तहत राज्यपाल को किसकी शक्ति दी गई है? अध्यादेश की। ये प्रश्न जो है कई बार MPPSC में और विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, है ना। तो आर्टिकल 213 के तहत राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने का जो है अधिकार प्राप्त है। आपको पता होगा अध्यादेश कब जारी किया जाता है, जब हमारा कोई भी सदन सत्र में ना हो और किसी महत्वपूर्ण विषय पर हमको कानून बनाना हो, तब यह अध्यादेश जारी किया जाता है। यहां पर एक और आर्टिकल आपको ध्यान में रखना है, आर्टिकल 356, ठीक है। ये क्या है, राज्यपाल की सिफारिश पर ही, आप देखिए राज्यपाल जब लिखित सिफारिश करेगा किसको, राष्ट्रपति को, कि वर्तमान मंत्रिमंडल जो है संवैधानिक व्यवस्था के अनुरूप कार्य नहीं कर रही है, तो ऐसी परिस्थिति में क्या हो जाएगा, राज्यों में क्या लग जाएगा, राज्यों में क्या लग जाएगा, राष्ट्रपति शासन ये लग जाएगा। अब प्रिय साथियों यहां पर सवाल उठता है क्या मध्य प्रदेश में अभी जो है राष्ट्रपति शासन लगाया गया है? तो साथियों मध्य प्रदेश में MP POLICE में कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश में 1977 में, 1980 में और 1992 में ये 3 टाइम जो है राष्ट्रपति शासन लगाया गया है, ठीक है। ये राज्यों में राष्ट्रपति मध्य प्रदेश में 3 बार लग चुके हैं। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखिएगा, प्रश्न यहीं पर बन सकता है क्या केंद्र में भी? तो बिल्कुल हाँ, आर्टिकल 352 के तहत जो है केंद्र में भी राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है और केंद्र में भी अभी 3 बार लग चुके हैं, ठीक है।
राष्ट्रीय आपातकाल बोलते हैं जिनको, ठीक है। आंतरिक अशांति के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह शब्द बाह्य आक्रमण या युद्ध की स्थिति में लगाया जाता है, ठीक है। तो आर्टिकल 356 के तहत मध्य प्रदेश में कितनी बार? तीन बार लगाया जा चुका है, ठीक है साथियों। अब दो तीन और, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ठीक है, राष्ट्रपति करता है। परंतु यहां पर आपको ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति राज्यपाल को शपथ नहीं दिलवाता है, तो फिर कौन दिलवाता है साथियों? तो जो हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस होता है वही जो है राज्यपाल को अपने पद व गोपनीयता की शपथ दिलवाता है। चलिए, आपको स्क्रीनशॉट लेना, लेना हो तो आप ले सकते हो, अदरवाइज आगे चलते हैं, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान रखिएगा ये। दूसरा प्रश्न है मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री। तो साथियों मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? श्री शिवराज सिंह चौहान जी है, श्री शिवराज सिंह चौहान जी है, ठीक है। क्या विशेषता है? तो यहां पर ध्यान रखिएगा, ये कौन सी बार है? फोर्थ टाइम ये सीएम बने। आपको पता होगा 23 मार्च 2020 में इन्होंने क्या लिया है? अपने पद पर गोपनीयता की शपथ लिया है। अब प्रश्न ये उठता है कि भाई प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो पंडित जो रविशंकर शुक्ल है, कौन? रविशंकर शुक्ल, ये जो है मध्य प्रदेश के क्या रहे हैं? फर्स्ट सीएम रहे हैं, प्रथम मुख्यमंत्री रहे हैं। अब प्रश्न ये उठता है क्या मध्य प्रदेश में कोई महिला भी मुख्यमंत्री रही है? तो साथियों प्रथम महिला मुख्यमंत्री जो रही है वो कौन रही है? सुश्री, ठीक है, कौन? सुश्री उमा भारती। कौन? सुश्री उमा भारती जो है ये मध्य प्रदेश की मुख्यमंत्री रही है, प्रथम महिला मुख्यमंत्री होने का इनको गौरव प्राप्त है। अब साथियों क्या मध्य प्रदेश में कोई गैर कांग्रेसी रहा है? तो बिल्कुल कैलाश जोशी है ना, प्रथम गैर कांग्रेसी सीएम कौन रहे हैं? तो आपको ध्यान रखिएगा कौन रहे हैं? कैलाश जोशी, कैलाश जोशी जी ये मध्य प्रदेश के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री रहे हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि क्या सबसे कम कोई ऐसा मुख्यमंत्री है जिसका क्या सबसे कम कार्यकाल रहा है? तो हाँ बिल्कुल, सबसे कम कार्यकाल किसका रहा है? तो अर्जुन सिंह का, ठीक है, अर्जुन सिंह, ठीक है, इनका जो है मध्य प्रदेश में सबसे कम कार्यकाल रहा है। सबसे ज्यादा कार्यकाल कि, किसका है? तो आप बताओगे शिवराज सिंह चौहान जी का है, ठीक है, जो वर्तमान मुख्यमंत्री है। अब यहाँ पर प्रश्न पुनः उठता है कि भाई इससे पहले कौन थे, कब ये चुनाव हुआ? तो मैं काफी कुछ आपको क्लियर कर देना चाहता हूं, ध्यान रखिएगा। ये हमारी पंद्रहवीं विधानसभा, ठीक है, सॉरी पंद्रहवीं क्या विधानसभा, ठीक है, इसके लिए चुनाव हुए, ठीक है, चुनाव हुए। और आपको पता होगा चुनाव में कुल कितनी विधानसभा सीटें थी? 230 विधानसभा सीटें थी। इसमें एसटी के लिए कितनी रिजर्व है? तो आपको पता होगा कि 47 सीटें एसटी के लिए, एसटी के लिए रिजर्व है। एससी के लिए कितनी रिजर्व है? तो 35। इस तरीके से टोटल 82 सीटें रिजर्व थी। ये चुनाव कब हुआ भैया? तो ये चुनाव जो हुआ ये नवंबर 2018 में हुआ। कब हुआ? नवंबर 2018 में। बहुमत में कौन सी सरकार आई? तो आपको पता होगा कि बहुमत में जो है बहुमत दल का जो नेता आया, बहुमत दल का नेता कौन रहे? कांग्रेस पार्टी रही। और आपको पता होगा कि श्री किसने, कमलनाथ जी ने, किसने, कमलनाथ जी जो है ये जो है हमारे क्या रहे, मुख्यमंत्री रहे, ठीक है, ये हमारे मुख्यमंत्री बने। लेकिन साथियों कुछ परिस्थितियों के चलते हमारे यहाँ कुछ ऐसे विधायक थे जो बागी हो गए, जिन्होंने वर्तमान मंत्रिमंडल से क्या दे दिया, इस्तीफा दे दिया। ऐसी कंडीशन में उपचुनाव करवाए गए और उपचुनाव में आपको पता होगा कि जब उपचुनाव करवाए गए तो उसमें फिर महत्वपूर्ण रूप से परिवर्तन आया। तो मैं वर्तमान की स्थिति आपको बता देता हूं। वर्तमान जो उपचुनाव हुए उसके बाद की स्थिति ये रही कि कमलनाथ जी की सरकार चली गई। और यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखिएगा, प्रोटाइम स्पीकर दीपक सक्सेना जी को बनाया गया था कमलनाथ जी के समय, ठीक है, आगे हम चर्चा करेंगे। वर्तमान में जो है आपको पता होगा जो बीजेपी है अभी 126 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी है। फिर कांग्रेस है, ठीक है, कांग्रेस जो है 115 सीटें हैं संभवतः शायद, ठीक है। और इसके अलावा जो है आपको पता होगा विपक्ष, सॉरी 96 है ये, है ना, 96। इसके अलावा जो है निर्दलीय है, कितनी? चार सीटें हैं। बासपा और सपा मिलाकर और कितनी है? बी, बसपा और सपा ये मिलाकर कितनी है? तीन सीटें हैं। तो इस तरीके से एक सीट अभी रिक्त है, ठीक है। तो इस तरीके से ये वर्तमान की स्थिति है। चलिए साथियों, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो कि आपके समक्ष है। अच्छा, यहाँ पर तीन चार आर्टिकल मैं आपको बता देता हूं। आर्टिकल 163, ये जो आर्टिकल 163 है ये क्या कहता है भैया कि राज्यपाल को सलाह व परामर्श देने के लिए एक कार्यकारी मंत्री परिषद का गठन किया जाएगा, जिसकी अध्यक्षता कौन करेगा? मुख्यमंत्री करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से मंत्री परिषद के गठन का प्रावधान किसमें किया गया है? आर्टिकल एक में। आर्टिकल एक क्या कहता है कि आर्टिकल एक ये कहता है कि भाई जो बहुमत दल का नेता होगा उसको मुख्यमंत्री बनाया जाएगा और मुख्यमंत्री की सलाह पर ही अन्य मंत्री परिषद का गठन होगा, ठीक है। तो ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न थे, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे, आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप ले सकते हो, अदरवाइज आगे चलते हैं, ठीक है साथियों। तो शिवराज सिंह चौहान वर्तमान चौथे मतलब चौथी बार बने हैं। तेईस मार्च 2020 को शपथ ग्रहण किए थे। प्रथम रविशंकर शुक्ल थे, प्रथम महिला सुश्री उमा भारती, प्रथम गैर कांग्रेसी कैलाश जोशी, सबसे कम कार्यकाल अर्जुन सिंह का, पंद्रहवीं विधानसभा के लिए चुनाव हुए। तो यहाँ पर जो है ध्यान रखिएगा, मैं नोट में एक चीज और बता दूं, है ना, नोट में कि जो विधानसभा थी उसमें महिलाओं की संख्या कितनी थी, तो जो पंद्रहवीं विधानसभा में चुनाव हुए हैं उसमें महिलाओं की संख्या 21 थी, ठीक है। कितनी? 21 महिलाएं जो है चुनकर आई हुई थी, ठीक है। बहुमत दल का नेता कौन था उस समय? कमलनाथ जी। वर्तमान में कौन है बहुमत दल के नेता? श्री शिवराज सिंह चौहान जी। उपचुनाव जो हुए हैं, अभी कब हुए चुनाव? 2018 में। अब कब होंगे भैया? तो अब 2023 में चुनाव होंगे, ठीक है, 2023 में चुनाव होंगे। चलिए मैं आगे चलता हूं। अब साथियों यहां पर एक चीज और देखिए, अध्यक्ष, तो वर्तमान में जो विधानसभा अध्यक्ष है, विधानसभा अध्यक्ष है वो कौन है? तो आपको पता होगा कि वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष जो है वो कौन है? श्री गिरीश गौतम, ठीक है। गिरीश गौतम जी जो है ये वर्तमान में मध्य प्रदेश के क्या है? विधानसभा अध्यक्ष है। अब यहां पर कुछ चीजें और मैं आपको बताना चाहूंगा, ठीक है।
प्रथम, ठीक है, प्रथम कौन थे? तो प्रथम कुंजीलाल दुबे, ठीक है, कुंजीलाल दुबे। ये हमारे मध्य प्रदेश के जो है प्रथम विधानसभा अध्यक्ष भी रहे हैं और साथियों सबसे ज्यादा कार्यकाल इन्हीं का रहा है। इनको विधि पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। कौन से? विधि पुरुष के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसके अलावा जो है अभी हम बात करें तो इस बार की जो विधानसभा थी उसमें दो तीन चीजें और ध्यान रखिएगा कि प्रोटाइम स्पीकर, ठीक है, जो पहली पहली बार इसमें तीन प्रोटाइम स्पीकर हुए हैं, ठीक है। सबसे पहले जो था वो कौन था? दीपक सक्सेना, आपको पता होगा कमलनाथ जी के समय जब दीपक सक्सेना। इसके अलावा फिर जो हमारे देवड़े जी थे, ठीक है, देवड़े जो अभी वर्तमान में हमारे वित्त मंत्री भी हैं मध्य प्रदेश के, ठीक है, कौन वित्त मंत्री जो है अभी वो, ठीक है, मुझे एग्जैक्ट ध्यान नहीं आ रहा उनका नाम, ठीक है, जगदीश देवड़ा, ठीक है, कौन? जगदीश देवड़ा, ठीक है। इसके अलावा जो है अभी हमारे रामेश्वर शर्मा, ठीक है, रामेश्वर शर्मा, ये इस तरीके से तीन जो है प्रोटाइम स्पीकर बने। प्रोटाइम स्पीकर का काम क्या है? अच्छा, यहाँ प्रश्न बन सकता है ये कहाँ विधानसभा से थे? छिंदवाड़ा। क्यों बन सकता है? क्योंकि साथियों आपको पता होगा कि जब इन्होंने विधानसभा से रिजाइन दिया था तभी हमारे जो कमलनाथ जी थे, कमलनाथ जी ने यहीं से चुनाव लड़ा था, ठीक है, यहीं से चुनाव लड़ा था इसी विधानसभा से, और तब जाके वो जो है, क्योंकि हमारे यहाँ ये प्रावधान है कि कोई भी व्यक्ति मुख्यमंत्री बन सकता है, वह शर्त है कि छह माह के अंदर उसे विधानसभा की सदस्यता लेनी पड़ेगी, ठीक है, तो इसलिए ध्यान रखिएगा। उपाध्यक्ष कौन है? तो साथियों अभी जो है श्याम सुंदर जी, ठीक है, जो उपाध्यक्ष है वो कौन है? श्याम सुंदर जी, ठीक है, ये अभी हमारे वर्तमान में उपाध्यक्ष है। और विपक्ष नेता, नेता कौन है? कमलनाथ जी, जो पहले मुख्यमंत्री थे वही विपक्ष के नेता है। प्रश्न ये उठता है कि जब कमलनाथ जी की सरकार थी तो विपक्ष में कौन था? तो जो हमारे गोपाल भार्गव जी है वो जो है उस समय क्या थे? विपक्ष के नेता थे। और वर्तमान में विपक्ष के नेता कौन है? तो कमलनाथ जी हैं, ठीक है। अब यहां पर एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जो हीना, ठीक है, हीना लिखीराम कावरे, इनका जो है नाम सुना होगा आपने, ये कहाँ से थी? लाजी विधानसभा से थी, विधानसभा सीट से। क्या विशेषता है? तो यहां ध्यान रखिएगा, फर्स्ट महिला क्या है? विधानसभा उपाध्यक्ष, ठीक है, ये फर्स्ट महिला विधानसभा उपाध्यक्ष रही है। यहीं पर एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जमुना देवी जो है ये प्रथम महिला विपक्ष की नेता रही हैं, ठीक है, अब नहीं रही जमुना देवी, लेकिन प्रथम महिला विपक्ष की नेता होने का जो है गौरव प्राप्त है किसको? जमुना देवी को। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो आपको ध्यान में रखना था। चलिए मैं इसको मिटाता हूं, आगे चलते। चलिए अगला प्रश्न है साथियों, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस। तो आपको पता होगा अभी हमारे जो वर्तमान मध्य प्रदेश के, ठीक है, मध्य प्रदेश के वर्तमान कौन हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है, हाई कोर्ट के कौन? सीजे, ठीक है, वो कौन है? जस्टिस जो है, जस्टिस कौन है? तो आपको पता होगा जस्टिस विजय कुमार मलिमथ, ठीक है, ये मध्य प्रदेश के अभी 27वें जो है हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस है। अब प्रश्न ये उठता है कि भाई प्रथम कौन थे? तो आपको पता होगा मोहम्मद हिदायत उल्ला, ठीक है, ठीक है, तो मोहम्मद हिदायत उल्ला जो है ये मध्य प्रदेश के प्रथम, प्रथम चीफ जस्टिस रहे हैं। अब ये उठता है कि क्या कोई और महिला भी हमारे यहाँ जस्टिस रही है? तो ध्यान रखिएगा हमारे यहाँ सरोजिनी सक्सेना, ठीक है, सरोजिनी सक्सेना, तो ये एमपी हाई कोर्ट की फर्स्ट महिला न्यायाधीश है, ठीक है, क्या है? न्यायाधीश है, ना कि मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। अभी तक मध्य प्रदेश में कोई भी महिला मुख्य न्यायाधीश नहीं हुई है। अब यहां पर प्रश्न उठता है कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट कहां पर है? तो एमपी का जो हाई कोर्ट है ये कहां पर है साथियों? जबलपुर में है, ठीक है, कहां पर है? जबलपुर में। अब यहां पर कब बना था ये? तो 1956 में बना था। आपको पता होगा पहले ये क्या 1936 में जो है नागपुर में था, जब सेंट्रल प्रोविजन एंड बरार बना तो इसको कहाँ? जबलपुर स्थानांतरित कर दिया गया। अब ध्यान रखिएगा, क्या कोई खंडपीठ है? तो आप बताओगे कि हाँ खंडपीठ है, ठीक है। आपको पता होगा कि ग्वालियर खंडपीठ है और इंदौर खंडपीठ है, इसके अलावा कुछ और नया है क्या? हाँ बिल्कुल नया है। क्यों? क्योंकि भोपाल जो हमारी नई खंडपीठ ये कैसी है? प्रस्तावित है। ठीक है, कैसी है? प्रस्तावित है, इसलिए ध्यान रखिएगा। तो ये तीन चीजें आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, किस आर्टिकल में ये प्रावधान है? तो ध्यान रखिएगा कि आर्टिकल 214, तो आर्टिकल 214 में राज्यों के लिए हाईकोर्ट के गठन का प्रावधान है। दो या अधिक राज्यों के लिए एक संयुक्त हाईकोर्ट का भी गठन किया जा सकता है। अभी मध्य प्रदेश में कुल कितने हाईकोर्ट है? तो साथियों अब 25 हाईकोर्ट हो चुके हैं, पहले 24 थे, एक और बन गया तेलंगाना, तो इस तरीके से अब कितने हो गए हैं? 25 हाईकोर्ट की संख्या हो गई। सबसे बड़ा हाईकोर्ट कौन सा है? तो आपको पता होगा इलाहाबाद हाईकोर्ट में सर्वाधिक न्यायाधीशों की संख्या है। सबसे ज्यादा हाईकोर्ट अन्य राज्यों के समाहित कहां पर है? तो वो गुवाहाटी में है, ध्यान रखिएगा। ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को शपथ कौन दिलवाता है? तो आप बताओगे राज्यपाल दिलवाता है। ठीक है, नियुक्ति कौन करता है? तो नियुक्ति राष्ट्रपति करता है कॉलेजियम सिस्टम के तहत, पर शपथ राज्यपाल दिलवाता है। चलिए हम इसको मिटा देते हैं, आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो। साथियों ये जो है काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप क्या काम कर सकते हो, अपनी शॉर्ट नोट्स बना सकते हो, क्विक रिवीजन के लिए ये काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला हम बात करते हैं निर्वाचन आयोग। साथियों बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है निर्वाचन आयोग। हम पॉलिटी में डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन चूंकि अभी हम करंट अफेयर्स की बात कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि जो मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग है इसको निर्वाचन आयुक्त भी कहा जाता है, है ना। तो आपको पता होगा कि अभी वर्तमान में कौन है, बीपी सिंह है, ठीक है, बसंत प्रताप सिंह ये वर्तमान में है। प्रथम कौन थे? तो प्रथम आपको पता होगा एन बी लोहानी, ये मध्य प्रदेश के प्रथम निर्वाचन आयुक्त रहे हैं। इसकी स्थापना कब हुई है? तो 1 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को। साथियों यहाँ पे किसी पुस्तक में 15 जनवरी भी मिलता है, आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो 1 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे कहाँ पे है? भोपाल में मुख्यालय। अब साथियों यहाँ पर एक चीज ध्यान रखने की जरूरत है कि इसका गठन क्यों किया गया, तो इसके कार्य क्या है। तो आप देखोगे कि इसके जो कार्य है पंचायतों, व नगरीय निकायों, ठीक है, किसके? नगरीय निकायों के क्या करवाना? निर्वाचन करवाना। अभी क्यों महत्वपूर्ण है? अभी आपको पता होगा कि अभी हमारे यहाँ जो है निर्वाचन होने वाले थे पंचायतों के, लेकिन ओबीसी आरक्षण के चलते जो है अभी ये पेंडिंग में हो गए हैं, ठीक है, स्टे लगा हुआ है। तो ऐसी कंडीशन में काफी चर्चा में। साथियों, पीएससी ने एक प्रश्न पूछा था कि मध्य प्रदेश में अभी तक पंचायतों के कितनी बार चुनाव हो चुके हैं, तो ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश भारत का प्रथम राज्य है जिसने त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था जो अधिनियम था, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची थी, उसके तहत सबसे पहले अपने यहाँ निर्वाचन करवाया था, ठीक है, मध्य प्रदेश में। अब यहाँ पर प्रश्न ये बनता है, तो आप ध्यान रखिएगा कि जब उन्नीस सौ चौरानवे में, 1999 में, 2004 में, 2009 में, 2014 में और 2019 में होना था, लेकिन 19 में नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया? कोविड नाइन्टीन के चलते, ठीक है। तो अभी 2022 में होने वाले थे, लेकिन फिर स्थगित हो गए। तो इस तरीके से आप देखोगे कि कितने बार इलेक्शन हो चुके हैं, 5 बार, ये छठवीं बार होना है। कौन करवाता है ये? राज्य निर्वाचन आयोग का जो है आर्टिकल, ध्यान रखिएगा, आर्टिकल दो सौ तैंतालीस टा या के भी कह सकते हैं, ठीक है, इंग्लिश में हम के कह सकते हैं, इसमें इसका प्रावधान किया गया है, ठीक है, पंचायतों। इसमें ग्यारहवीं अनुसूची और बारहवीं अनुसूची, ये दो अनुसूची भी आप रखोगे। ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान है और बारहवीं अनुसूची में क्या है, स्थानीय स्वशासन। आपको पता होगा साथियों, स्थानीय स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को कहा जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है। चलिए, पंचायतों व नगरीय निकायों का चुनाव करवाना इसकी मुख्य जिम्मेदारी है, ठीक है। इसको मिटा देता हूं, आपको नोट करना है तो आप लिख सकते हो। अगला प्रश्न है MPPSC, ठीक है, MPPSC अध्यक्ष, ठीक है। आयोग की जब हम बात करते हैं तो अभी देखिए MPPSC के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? राजेश लाल मेहरा, ठीक है। ये पहले कार्यकारी थे, अब इनको जो है परमानेंट बना दिया गया है। अभी जो है, अब जो है बासठ साल की एज तक जो रहेंगे राजेश लाल मेहरा, ये जो है वर्तमान अध्यक्ष है। प्रथम कौन थे? प्रथम तो आप बताओगे डी बी रेगे, ठीक है, ये मध्य प्रदेश के प्रथम अध्यक्ष थे। इसका गठन कब हुआ था? तो जो हमारा अधिनियम मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम था 1956, उसके धारा 118(3 के तहत इसका क्या किया गया था, गठन। मुख्यालय कहाँ पर है? तो मुख्यालय आपको पता होगा एमपीपीएससी का मुख्यालय कहाँ पर है, इंदौर में। साथियों अभी आपको पता होगा राजेश लाल मेहरा जी को जो है जब अध्यक्ष बनाया गया तो उन्होंने कहा कि भाई हम सबसे जल्दी से जल्दी जो है MPPSC 2019 की मुख्य परीक्षा, 2020 की प्रारंभिक परीक्षा और 21 का नोटिफिकेशन जल्द ही जारी करेंगे। तो आपको पता होगा 19 का रिजल्ट आ गया है, 20 का भी लगभग जो है जनवरी के फर्स्ट वीक में आ जाएगा, बिल्कुल ठीक है, ध्यान रखिएगा। प्रथम परीक्षा जो है इन्होंने उन्नीस सौ अट्ठावन में आयोजित की गई थी। चलिए अगला है ST commission and SC commission, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश में एसटी कमीशन और एससी कमीशन की बात करें, एसटी कमीशन की बात करें तो ये बना था कब, उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में बना था, ठीक है। इसके जो अध्यक्ष है वो कौन है अभी, तो इसके जो अध्यक्ष है ये है भूपेंद्र सिंह आर, ठीक है, ये वर्तमान में अध्यक्ष है। इनका कार्य क्या है भैया, तो आपको पता होगा कि इनको महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी गई है, क्योंकि मध्य प्रदेश आदिवासी बहुल क्षेत्र है तो उनके विकासात्मक कार्यों के लिए, कल्याणात्मक कार्यों के लिए विभिन्न योजनाओं और उनके किस तरीके से सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक विकास किया जा सके, उनको किस तरीके से आत्मनिर्भर बनाया जा सके, उनकी कला संस्कृति को किस तरीके से सुरक्षित रखा जा सके, ये सब कार्य इनकी जिम्मेदारी है। इसी तरीके से एससी आयोग है, ये भी उन्नीस सौ पंचानवे के आसपास इसका गठन हुआ था और अभी जो है कौन, नरेंद्र मरावी जी जो है इनके क्या है, अध्यक्ष हैं। अगली बात उठती है ओबीसी कमीशन की। तो आपको पता होगा कि ओबीसी कमीशन का नाम अब जो है अन्य पिछड़ा वर्ग कल्याण व विकास आयोग कर दिया गया है। और जो गौरी शंकर बिसेन जी है, ठीक है, गौरी शंकर बिसेन जी जो है उसको इसका अध्यक्ष बनाया गया है, ठीक है। गौरी शंकर बिसेन जी जो है क्या बने हैं, इसके अध्यक्ष बने हैं, ठीक है, ओबीसी आयोग के। और अगर हम बात करें तो ओबीसी आयोग भी कब गठित हो गया था, 13 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को इसका गठन हो गया था, किसका, ओबीसी आयोग का, ठीक है। अगला है अल्पसंख्यक आयोग। तो आपको पता होगा कि अहमद खान जो है, अहमद खान, ये जो है मध्य प्रदेश अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी साथियों? तो हमारे यहाँ इसकी भी 1900 लगभग, मुझे एग्जैक्ट ध्यान नहीं है, आप देख लीजिएगा, शायद पंचानवे के आसपास इसकी स्थापना हुई होगी, ठीक है, उन्नीस सौ पंचानवे के आसपास, ठीक है, हाँ बिल्कुल उन्नीस सौ छियानवे के आसपास, उन्नीस सौ छियानवे में इसकी स्थापना हुई थी। चलिए साथियों आगे चलते हैं हम। अगला देखिए मध्य प्रदेश मानवाधिकार आयोग। आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जो मध्य प्रदेश मानवाधिकार आयोग है उसके बारे में थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा कि कब इसकी स्थापना हुई थी। तो मानवाधिकार आयोग की जो है स्टेट ह्यूमन एमपी है ना, एमपी ह्यूमन राइट्स कमीशन, इसकी स्थापना हुई थी कब? तेरह सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है। कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है। चलिए सॉरी पंचानवे को, तिरानवे को तो हमारे केंद्र की हुई थी, ठीक है, पंचानवे को हुई थी। जस्टिस धर्माधिकारी को इसका प्रथम वो बनाया गया। चलिए आगे मैं बात करता हूं कि वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है। तो वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष है वो है कौन? नरेंद्र कुमार जैन। मैंने आपको पिछले जो लेक्चर हमारा एमपीपीएससी का आयोग वाला टॉपिक चल रहा है उसमें आप यहाँ पर डिटेल पढ़ सकते हो कि मानवाधिकार आयोग क्या होता है, कैसे काम कर सकता है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय 10 दिसंबर को हम क्या मनाते हैं, ठीक है, इसकी क्या महत्वपूर्ण भूमिका है, इन इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या है, उन सब विषयों पर आप जो है प्रीवियस लेक्चर देख सकते हो, ठीक है, डिटेल। अगला है लोकायुक्त। मध्य प्रदेश लोकायुक्त की जब हम बात करते हैं तो लोकपाल और लोकायुक्त, ठीक है, आपको पता होगा अभी जो है पीसी घोष की अध्यक्षता में लोकपाल का गठन किया गया। आपको पता होगा वर्तमान लोकपाल के अध्यक्ष कौन है? पीसी घोष जी है। आपको पता होगा कि हमारे यहाँ जो है लोकपाल के, देखिए दो तीन चीजें मैं आपको बता देता हूं कि हमारे यहाँ जो है लोकपाल के गठन का प्रावधान लंबे समय से चला आ रहा था, ठीक है। और आपको पता होगा उन्नीस सौ अड़सठ में जो है संसद में सत्तर जो है प्रस्तुत भी किया गया था लोकपाल के गठन के लिए, लेकिन कई बार सरकार गिर गई, कई बार जो है पास नहीं हो पाया, लोकपाल में पास हुआ, सॉरी लोकसभा में पास हुआ, राज्यसभा में पास नहीं हुआ। तो इस तरीके से ये लंबे समय तक जो है क्या करते आ रहा था, पेंडिंग में होते आ रहा था। लेकिन वर्ष 2013 में आपको पता होगा कि वर्ष 2013 में हमारे अन्ना हजारे जी और अन्य साथियों ने मिलकर क्या काम किए, एक बहुत बड़ा मूवमेंट किए, आंदोलन किए और लोकपाल के गठन का जो है तो सरकार ने फिर आनंद कानन प्रस्ताव लेकर आई और लोकपाल के गठन का प्रावधान किया। क्या कार्य करता है जो हमारे राजनीतिक और प्रशासनिक भ्रष्टाचार है उसको कंट्रोल करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। आपको पता होगा इसको विश्व में ऑम्बुड्समैन के नाम से जाना जाता है, ऑम्बुड्समैन के नाम से जाना जाता है। और सबसे पहले 1709 में, सॉरी 1809 में जो है कहाँ पे, स्वीडन में ये आया था। धीरे धीरे अन्य राज्यों ने इसको अपनाया, मध्य प्रदेश भारत में इसको लोकपाल के नाम से जाना जाता है। साथियों उसी को ध्यान में रखते हुए राज्यों ने भी जो है लोकायुक्त जैसी संस्था की गठन का प्रावधान किया और मध्य प्रदेश ने मध्य प्रदेश लोकायुक्त अधिनियम 1981 प्रस्तुत किया। लोकायुक्त अधिनियम क्या 1981 प्रस्तुत किया और इसी के तहत हमारे यहाँ उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में, उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में लोकायुक्त का गठन कर दिया गया। ठीक है, मध्य प्रदेश में किसका, लोकायुक्त का गठन कर दिया गया। वर्तमान इसके अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं नरेंद्र कुमार गुप्ता। ठीक है, इससे पहले हमने नरेंद्र कुमार जैन पढ़ा था। ठीक है, तो ये है नरेंद्र गुप-, कुमार गुप्ता जी, मध्य प्रदेश लोकायुक्त के अध्यक्ष। ठीक है, हालांकि जो उड़ीसा है फिर महाराष्ट्र है, इन्होंने अपने यहाँ लोकायुक्त सिस्टम लागू किया था, मतलब सदन में लेकर आया था, लेकिन उससे पहले मध्य प्रदेश ने इसको लागू कर दिया। लाए उन्होंने पर लागू मध्य प्रदेश ने किया। तो साथियों काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हम चर्चा कर रहे हैं। चलिए अगला है कि भाई हमारे यहाँ जो है डीजीपी, ठीक है, डीजीपी अभी आपको पता होगा कि DGP police director general of police, ठीक है, तो ये जो पद है ये पहले से नहीं था, ये 1982 में ये पद क्या हुआ है, सृजित हुआ है। ठीक है, 1982 में। और बीजी घाटे जी जो है हमारे प्रथम डीजीपी बनाए गए थे। वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में आपको पता होगा कि विवेक जौहरी जी, ठीक है। तो विवेक जौहरी जी, अब देखिए विवेक नॉलेज, ठीक है, बुद्धिमान, ठीक है, तभी तो उनको मध्य प्रदेश का डीजीपी बनाया गया। दो चीज और ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश में इंदौर एंड भोपाल दो ऐसे शहर हैं जहां पे पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू कर दी गई है। अब साथियों प्रश्न ये उठता है कि पुलिस कमिश्नर प्रणाली क्या होती है, तो इसके लिए आप जो है प्रीवियस मध्य प्रदेश के जो हमारा करंट अफेयर्स के लेक्चर है उनको आप सुनोगे तो सब क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे पुलिस ही सर्वे सर्वा होती है, अब कलेक्टर से इनको कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं होगी, अपनी रिपोर्ट अब ये कमिश्नर कलेक्टर को नहीं सौंपेंगे, डायरेक्ट विधानसभा में सौंपेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इनको काफी पावर दे दी गई है, ठीक है, कानून एवं शांति व्यवस्था के लिए। चलिए राज्य महिला आयोग की जब हम बात करते हैं तो हमारे यहाँ जो महिला आयोग है ये कब गठित हुआ है, तो देखिए मध्य प्रदेश महिला आयोग, ठीक है, आपको पता होगा कि अभी जो है श्रीमती शोभा ओझा जी, ठीक है, शोभा ओझा ये जो है मध्य प्रदेश में महिला आयोग की अध्यक्ष हैं। आपको पता होगा साथियों कि 23 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे को, कब? उन्नीस सौ अंठानवे को मध्य प्रदेश महिला आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। और ये जो है 8 मार्च को आपको पता होगा महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में भी मनाते हैं। तो महिलाओं को कितना अधिक जो है आत्मनिर्भर बनाया जा सके, सशक्तिकरण किया जा सके, सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक क्षेत्र में उनकी भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए, ठीक है, तो उनके साथ होने वाले अत्याचार को रोकने के लिए, ठीक है, ये आयोग का गठन किया गया था। चलिए अगला है हमारे यहाँ राज्य सूचना आयुक्त। चलिए मैं इसको मिटा देता हूं। साथियों आपने जो है आरटीआई एक्ट का नाम सुना होगा। आरटीआई एक्ट कब आया था? 2005 में। इसको बोलते हैं सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, राइट टू इंफॉर्मेशन। ये आपको पता होगा 12 अक्टूबर 2005 से ये लागू कर दिया गया है, ठीक है, लागू हो गया था। अब जरा देखिए इसको प्रभावी बनाने के लिए, प्रभावी बनाने के लिए केंद्र में राष्ट्रीय सूचना आयोग और राज्य में राज्य सूचना आयुक्त, ठीक है, राज्य सूचना आयुक्त के गठन का प्रावधान किया गया है, ठीक है। आपको पता होगा कि सूचना का अधिकार अधिनियम जो है प्रशासन में अधिक पारदर्शिता लाने के लिए और प्रशासन को अधिक क्या करने के लिए, रिस्पॉन्सिबल, उत्तरदायित्व बनाने के लिए यह आया है। ये सुशासन की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है, ठीक है। तो इसके जो अध्यक्ष है वो कौन है? अरविंद शुक्ला जी, ठीक है।
कौन है? अरविंद शुक्ला जी। कब बना है भाई? तो मध्य प्रदेश की जब हम बात करते हैं तो ये जो है कब आया है? 2005 में आया है। संभवतः ये अगस्त के आसपास आया होगा, ठीक है, हाँ बिल्कुल। कब आया है? 22 अगस्त 2005 को इसका गठन किया गया है, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं मध्य प्रदेश वित्त आयोग की, ठीक है। तो आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश में जो वर्तमान वित्त आयोग है, ये वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किसमें है? तो आर्टिकल 243 झा में, ठीक है, या आई में, इनकम, ठीक है। तो आपको पता होगा 243 आर्टिकल के तहत जो है वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है। इसका मतलब मूल कॉन्स्टिट्यूशन में इसका प्रावधान नहीं था। ये क्या काम करता है? जो हमारी पंचायत है, पंचायत, पंचायतों एवं नगरीय निकाय, इनके बीच में क्या काम करता है? वित्त का बंटवारा करता है, उनको आर्थिक संसाधन किस तरीके से उपलब्ध कराए जाएं इसकी समीक्षा करता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। और अभी हमारे जो वर्तमान अध्यक्ष है, ठीक है, वो कौन है? हिम्मत कोठारी जी। हिम्मत कोठारी जी 2023 तक ये इस पद पर रहेंगे, ठीक है। और इसका गठन कब हुआ होगा? तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ चौरानवे में। क्यों? क्योंकि भाई उन्नीस सौ तिरानवे में हमारा तिहत्तरवां संविधान संशोधन आया था, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां, उसी तिहत्तरवां अधिनियम के तहत ही इसका क्या किया गया है? गठन किया गया है, ठीक है। ये पंचायतों से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं मुख्य सचिव की, ठीक है। जो हमारे मुख्य सचिव है, प्रश्न उठता है कि मध्य प्रदेश का सबसे सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है? तो यही मुख्य सचिव होता है, ठीक है। और भारत सरकार का तो वो होता है कैबिनेट सचिव, ठीक है। अभी कौन है मुख्य सचिव हमारे? तो आपको पता होगा इकबाल सिंह बैस, ठीक है, ठीक है, इकबाल सिंह बैस यही मध्य प्रदेश के अभी वर्तमान में मुख्य सचिव है। चलिए आगे प्रश्न उठता है मध्य प्रदेश। अब हम इसको मिटा रहे हैं, आपको नोट करना है, कर लीजिए।
साथियों, मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता, ठीक है। चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आर्टिकल 165 में किसका प्रावधान है? महाधिवक्ता का प्रावधान है, ठीक है। ये क्या होता है? तो मध्य प्रदेश का क्या होता है? सर्वोच्च विधिक अधिकारी, विधिक अधिकारी, ठीक है। हमारी जो मध्य प्रदेश सरकार है उसका सर्वोच्च क्या होता है? विधिक सलाहकार या विधिक अधिकारी होता है, ठीक है। आर्टिकल 165 में प्रावधान है। वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में कौन है? प्रशांत सिंह। इससे पहले पुष्पेंद्र कौरव जी थे, आप ध्यान रखिएगा प्रशांत सिंह हो गए हैं। और आपको पता होगा कि इनका महत्वपूर्ण अभी जो है ओबीसी आरक्षण को लेकर जो है हाई कोर्ट में जो है हमारी सुनवाई चल रही है, तो वहां पर सरकार का जो पक्ष रखते हैं वो यही रखते हैं। ये मध्य प्रदेश के सर्वोच्च विधिक सलाहकार होते हैं। और भारत के कौन होते हैं? तो आप बताओगे आर्टिकल 76 के तहत किसका? महान्यायवादी के पद का प्रावधान किया गया है, जो अटॉर्नी जनरल जिसको बोलते हैं, यही भारत सरकार का सर्वोच्च विधिक सलाहकार होता है। अब साथियों, आपका एक प्रश्न बनता है, आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि आप क्या काम करो कि वर्तमान जो मध्य प्रदेश मंत्रिमंडल है इसको ध्यान में रखो। जैसे कि वर्तमान में हमारे गृह मंत्री कौन है, ठीक है, रक्षा रक्षा मंत्री तो होते नहीं, गृह मंत्री जैसे डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी है, स्वास्थ्य मंत्री कौन है, फिर हमारे राजस्व वित्त मंत्री कौन है, सड़क परिवहन मंत्री कौन है, है ना। तो इस तरीके से कितनी महिलाओं को मध्य प्रदेश मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है। तो आपको पता होगा हमारी जो कुल विधानसभा होती है, कुल विधानसभा सीट कितनी है? 230। तो आपको पता होगा कि अब ये प्रावधान कर दिया गया है इक्यानवे संशोधन 2003 के तहत ये प्रावधान कर दिया गया है कि कुल विधानसभा सदस्यों का 15% से अधिक मंत्री परिषद नहीं ली जाएगी, है ना। तो इसलिए जो है अब ये प्रावधान कर दिया गया है। यूपीएससी पीएससी में कई बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो आप वर्तमान जो मंत्रिमंडल है उसको बहुत अच्छे से आप तैयार करोगे, क्योंकि साथियों जरा सोचिए, MP POLICE के जो है 9 फरवरी से संभवतः एग्जाम शुरू हो रहे हैं, तो ये सॉरी 9 जनवरी से फरवरी तक चलेंगे। आप सोचिए कितने टेस्ट पेपर बनेंगे। तो इसलिए जो है बहुत गहराई से गंभीरता के साथ आपको मध्य प्रदेश का अध्ययन करना है, करंट अफेयर्स का अध्ययन करना है, ठीक है साथियों। आगे हम क्लास कंटिन्यू करेंगे। चलिए कल फिर से नए लेक्चर के साथ उपस्थित होंगे। ओके, थैंक यू। अगर आपको जो है ये वीडियो लेक्चर काफ़ी अच्छे लग रहे हों, ठीक है, आपके एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण हो, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और अपने अन्य दोस्तों को जो है शेयर भी करें। Okay, thank you.